आस् amplifier event boy 번 असुजिय। स्थानी करा ही। बहुत ही मजदर तरीके से इसकेलिय। है कि लिए चिकन लेना है आपने तीमार्टर zakन की मिग्दार सेम हो नी चाहिए। सब्सक्राइब ये हम heri मिर्चे हैं आपको वाजय करने करने के लिए कुटी लाल मिर्चें अब कर लेते हैं अब कर लेते हैं और घी या ऑइल जो भी आपके पास अवेलेबल है उसे आपने पहले गरम करना है गरम गरम में इतना भी गरम नहीं करना कि अब आप चिकन डालते आप पर छींटे आना शुरू हो जाए बस थोड़ा सा गरम होना चाहिए या हम डाल रहे है चिकन के पीसिस जो के मैंने आपको अच्छे से धो के पहले सी रखे हुए थे ताके जब हम हांडी बनाए तो हमाई ने थोड़ी सी असानी हो जाए अब हमने यहीं करना है अच्छे से फ्राइ यहां पर देखेंगे फ्राइ हो रहे हैं फ्राइ होते हुए चिकन अपना कलर चेंज करना शुरू कर देता है देखें यहां पर चिकन हमारा तक्रीबन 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 तो फ्राइ हो चुका है फ्राइ होने के बाद गूल्डन प्राउन यहोना शुरू हो जाएगा उपर से तब आपने इसमें क्या करना है लसन अजर का पेस्ट मैंने ले लिया है एक चमच के करीब अगर आपके पास दोनों पेस्ट अलग अलग हैं तो आदा आदा चमच के करीब इन दोनों पेस्ट को आपने ले लेना है ओल में डालें चिकन के उपर ना फेके ऑल में अच्छे से फ्राइ होसागी का चिकन के उपर डाल देंगे तो खामखा आगए पिछे रह जागा कुछ शुषना कुछ इसमें पकाई और भुणाई का जो होता है बहुत खयाल रखना पड़ता है यह पर अब लेने टिमार्टों को काटने का तरीका थोड़ा से बता देती हूं कुछ होते हैं और निए लिटेल में बताना पड़ता है तिमार्टर को ओपर से कट करें दर्मियान तक के लिए फ्लेम को आप कर देंगे बहुत ही कम क्योंकि नीचे से चिकन जल सकता है 20 मिनिट तक चिकन को हमने क्योंकि हिलाना विलाना नहीं है तो नीचे से चिकन लगना जाए 20 मिन बाद टिमाटरों की शकल आप देख लें कितने बिचारे नरम नरम हो चुकिया इनकी उप कि मतल से चिमाटरों के जो हम थोड़े बुद रह गए हैं अच्छे से भुनाई करें ताकि टेमाटर अच्छे से मिक्स हो जाए जो भुनाई करते वे छिलके थोड़े बहुत आते रहेंगे वह आपने साथ-साथ उतार लेने टेंशन की बात थी हैं कि सारे चिलके एकी वक च्छामच यह बड़े चमच में आई तो इसने आदा आपको नजर आ रहे हैं वैसे एक चमच छोटा होना चाहिए आपके पास नमक डाल लेते हैं एक चोटा चमच आप अपने घर के हिसाप से डालें जितना के खाया जाता है इसके लावावा डाल लेते हैं धन्या यह चोलिस्तानी कड़ाई है, यह बहुत आसान तरीके से बनती है, कम वक्त लेती है आपका, लेकिन जितनी ही टेस्टी बनती है, कि आगर आप एक बर ट्राइब करेंगे, तो नए चीज़ी ट्राइब करते वे घबराये नहीं, क्योंकि हो सकता है कोई नए चीज आपकी स्प करें यहां पर में मसाले को दिखा देती हूं देखें कितने अच्छ से टिमाटर और मसाला आपस में मिक्स हो चुका है जैसे कि मैंने आपको कहा अगर न्यू है तो चलती से सब्सक्राइब करें चोटा सा बैल आइकन होगा उसे प्रेस करें ताके जैसी में न्यू वीडियो आजाए और आप मेरे साइड वीडियो देख सकें यहां पर हमारी हांडी ने छोड़ दिया है घी जब आपकी हांडी घी छोड़ना शुरू करती है तो आप अगर न्यू लर्णर नहीं है तो आपको काफी अच्छा अंदाजा होगा कि हांडी पक चुकी है गारिश करें हर स्क्राइब करने के बाद कॉमेंट में मुझे बताएं कि आपकी कैसी बनी थी ठैंक्स वॉचिंग अलाहाफिज